Hi guys, so finally we are in the last leg of the ICAI examination और हमारा अंतिम पेपर आ गया है FM eco का। अब FM eco की तैयारी हमें कुछ इस प्रकार से करनी है, इसमें मेहनत कुछ इस प्रकार से करनी है कि हमारा रिजल्ट जो है बहुत धांसू रिजल्ट आ जाए। तो जैसा कि हम जानते हैं एफएम और इको तो जिस्म एक जान की तरह है, कहने को दो डिफरेंट सब्जेक्ट है लेकिन पेपर इनका एक है, तो भाई इनकी तैयारी की अप्रोच भी हमारी थोड़ी सी डिफरेंट रहेगी। सबसे पहले बात करते हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट की। दोनों में से एफएम और इको में से हम जानते हैं जो अपर हैंड है थोड़ा वो रहता है एफएम का। रीजन नंबर वन की भाई साठ मार्क्स का है और रीजन नंबर दो कि ये हमारा कोर सब्जेक्ट है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का जो कोर सब्जेक्ट है वो कहीं ना कहीं फाइनेंशियल मैनेजमेंट माना जाता है। और रीजन नंबर तीन की भाई जो एफएम है वो प्रैक्टिकल नेचर का है, तो इसको जो है हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा ध्यान देकर करेंगे तो हमारे सिक्सटी में से इजीली फिफ्टी प्लस आ सकते हैं। और बच्चे in the past have got sixty out of sixty also at various occasion, बहुत सारे बच्चे सिक्सटी में सिक्सटी एफएम में ले आते हैं। तो हमें तैयारी किस प्रकार से करनी है, जैसा कि मैं हर सब्जेक्ट के लिए कहता हूं, अगर आप मुझसे कहेंगे हाँ सर हम तैयारी करने के लिए तैयार हैं, बस सर ये बता दो इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन कौन से हैं, इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन कौन से हैं, कौन सा चैप्टर छोड़ दूं, कौन सा कौन सा छोड़ दूं। तो भाई ऐसा कुछ नहीं है। अगर मेरा वीडियो देख रहे हो, मैं कभी भी किसी को नहीं कहता कि ये चैप्टर छोड़ दो, ये टॉपिक छोड़ दो। आईसीएआई के लेवल का एग्जाम है, कोई बीकॉम वीकॉम का एग्जाम नहीं है कि ये छोड़ दिया तो चल जाएगा। हर कुछ करके जाना है। और कई बार बच्चे समझने की गलती क्या करते, कहते साठ नंबर का ही तो है, इसमें इंस्टीट्यूट सारा कुछ थोड़ी पूछ लेगा। लेकिन इंस्टीट्यूट <coughs> ओवर द पास्ट देखा गया कि ऑलमोस्ट कोशिश करता है हर चैप्टर में से एक क्वेश्चन डालने का, क्योंकि जो पहला क्वेश्चन कंपलसरी है उसमें चार क्वेश्चन आते हैं पांच पांच नंबर के, तो वहां पर इंस्टीट्यूट के पास स्कोप अच्छा खासा है जहां पर वो आपसे पूछ सकता है, राइट। चार डिफरेंट चैप्टर का क्वेश्चन और उसके अलावा बाकी सभी प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी अलग अलग चैप्टर का सवाल जो है पूछ सकता है। हमें क्या करना है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के पीछे भागना ही नहीं है। सर आरटीपी का क्वेश्चन देख लो, सर एमटीपी का देख लो, सर पास्ट एग्जाम, अरे जाने दे भाई, उसको साइड रख, दो मिनट बाजू रख। अपने को सबसे पहले जो है चैप्टर पर कमांड हासिल करनी है। हर चैप्टर के अंदर जो कॉन्सेप्ट है अपने को समझ आना चाहिए, जितने फॉर्मूलाज हैं सब फॉर्मूला अपने को याद होने चाहिए कि एग्जाम में अगर किसी क्वेश्चन में कोई फॉर्मूला अपने को लगाना पड़ गया तो हम उस फॉर्मूला को लगाने की हालत में हो, हमें पता हो फॉर्मूला क्या कहता है, उसका फॉर्मूला क्या है और कहां कहां पर फिगर्स को भरना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल केडी की बात करता हूं, approximation method, I into one minus T plus RV minus NP upon N whole divide by RV plus NP upon two और सारा formula multiply by hundred so that answer percentage में आ जाए। ये हो गया अप्रोक्सीमेशन मेथड। फॉर्मूला अपने को ऑब्वियसली याद होना चाहिए। साथ ही साथ इंस्टीट्यूट पिछले कुछ अटेम्प्ट से वाईटीएम मेथड पूछना स्टार्ट कर चुका है। जो मेरे स्टूडेंट्स है फास्ट ट्रैक के हैं, रेगुलर के, उनके साथ तो हमने किया है बिल्कुल डिटेल में, और उम्मीद करता हूं जहां से आपने कहीं और से क्लास ली उन्होंने भी आपको कराया होगा। तो वाईटीएम मेथड अगर आपने सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन अप्रोक्सीमेशन मेथड ही कर लिया, वाईटीएम मेथड पढ़ा नहीं और एग्जाम में आ गया तो करोगे क्या भाई, करने की हालत में नहीं बचोगे। इसलिए सबसे पहला काम यह होगा कि जितने भी चैप्टर हैं हर चैप्टर को कॉन्सेप्ट वाइज हमने पढ़ लेना है। अब सर ये बता दो ये कॉन्सेप्ट कहां से पढ़ने हैं। अगर आप टीआरजी Rahul Garg के स्टूडेंट हैं तो टेंशन कोई नहीं हैगी। हमने क्या करना, अगर आप रेगुलर बैच के स्टूडेंट हैं, हमने क्लास में बहुत जबरदस्त तरीके से जो है पढ़ा है, आप सब बच्चों ने नोटिंग कर रखी है। हर चैप्टर के जो जो कॉन्सेप्ट है उन कॉन्सेप्ट को आपने पढ़ते जाना है। सिमिलरली जो फास्ट ट्रैक के बच्चे हैं हर चैप्टर को हमने कॉन्सेप्ट में डिवाइड करके पढ़ा है। जैसे मान लो cost ऑफ कैपिटल तो concept one, concept two, concept three, जिस जितने भी नंबर ऑफ कॉन्सेप्ट है, फॉर एग्जाम्पल तीस पैंतीस कॉन्सेप्ट है तो हर कॉन्सेप्ट को पढ़ना है, समझना है मैंने उस कॉन्सेप्ट में क्या सिखाया है, क्या लिखवाया है। उसके बाद अगर आप मेरे स्टूडेंट नहीं हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, जहां से आपने पढ़ा वहां से पढ़ लेना, और अगर वहां वालों ने छोड़ दिया, अच्छे से नहीं पढ़ाया, तो हमारे FM eco marathon से आपने कर लेना। FM eco का marathon हमने लास्ट अटेम्प्ट में मई एंड में लिया था, वही वाला marathon आप बच्चों के लिए <coughs> एप्लीकेबल है। उसके नोट्स आपको Telegram चैनल से मिल जाएंगे और वो वाला वीडियो यूट्यूब पर मिल जाएगा। FM eco के दो marathon यूट्यूब पर आपको मिलेंगे, एक वो वाला होगा जिसमें फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड के आसपास व्यूज है, वो दो साल पुराना है, वो वाला मत देखना, लेटेस्ट वाला देखना जो कि हमने मई के महीने में इसी साल में 2022 में लिया था, वो आपको पता चल जाएगा व्यूज देखकर one lakh thirty thousand, one lakh forty thousand के आसपास उसके ऊपर व्यूज होंगे, तो आपको देखकर इजीली जो है पता चल जाएगा। वहां से आपने marathon का लेक्चर देखना और उसके नोट्स Telegram चैनल से लेकर कर लेने। उसके बाद बात आती है सर क्वेश्चंस कहां से करें। जो मेरे स्टूडेंट रेगुलर बैच के, उनके लिए हमने Telegram चैनल पर शीट शेयर की है जिसमें क्लास पजल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने शेयर किए हुए हैं कि हर चैप्टर का यही वाला क्वेश्चन आपने कर लेना। सिमिलर जो फास्ट ट्रैक वाले बच्चे हैं उनके लिए भी एक अलग से शीट मिल जाएगी, पीडीएफ शीट, उसमें लिखा होगा कौन कौन से क्वेश्चन आपको अपनी फास्ट ट्रैक वाली किताब से कर लेने हैं। और अगर आप मेरे स्टूडेंट नहीं हैं उस केस में भी हमने हर चैप्टर के कुछ कुछ क्वेश्चन कंपाइल करके जो है बुकलेट बनाई है, वो भी आपको Telegram चैनल से मिलेगी, वो कर लेना आपने, राइट। जो हमारे स्टूडेंट है वो आरटीपी लेटेस्ट वाला और जो लेटेस्ट पेपर इंस्टीट्यूट ने लिया था मई बाईस का, वो जरूर करके जाएं। आपके गूगल ड्राइव पर उसको ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका है, सिंपली डाउनलोड करके उसे देख सकते हैं। उसके बाद बात आती है जी इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस की। सर इको को कैसे करें? सर इको में ऐसा करें सर वो इंटरनेशनल ट्रेड छोड़ जाए सर, थोड़ा सा लंबा है सर, सर या फिर वो वाला पर्टिकुलर यूनिट छोड़ दें, वो छोड़ दें, छोड़ना कुछ नहीं है भाई, मैं फिर से कह रहा हूं छोड़ना कुछ नहीं है। सबसे पहले इको में हम जानते हैं पंद्रह से बीस नंबर तक का प्रैक्टिकल आ सकता है कुल मिलाकर, ठीक है ना, कभी बारह, कभी पंद्रह, कभी अठारह, कभी बीस, तो पंद्रह से बीस के अमूमन ऑन एन एवरेज आ जाता है। तो हमें जहां जहां प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट है सब बच्चों ने वो वाला प्रैक्टिकल अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लेना। मेरे वाले स्टूडेंट्स टेंशन ना लें, हमने क्लास के अंदर बहुत धांसू बहुत जोरदार प्रैक्टिस करी, तो सारा प्रैक्टिकल सबसे पहले आपने अपने कंट्रोल में कर लेना। उसके बाद इको का चैप्टर वाइज स्टार्ट हो जाना, जैसे चैप्टर वन है उसके अंदर दो यूनिट है, यूनिट वन यूनिट टू, उसको रिवाइज करना, फिर चैप्टर टू, तो इस तरह से हायरार्की में करते हुए आपने चलना। सवाल उठते बच्चे की बार पूछते सर रट्टा लगा लें क्या, तो इसका उत्तर इतना सा ही है, ca में इतना सारा सिलेबस है, रट्टा नहीं लगाया जा सकता। और रट्टे वाला टीचर जो है वो आपको पागल बना रहा है, सीधी सी बात है, क्योंकि रट्टे वाला टीचर क्लास में कहता है मैं बोल रहा हूं मेरे पीछे चार बार बोल दो, आप चार बार वहां तो बोल देते हो, आपको लगता है याद हो गया, लेकिन एग्जाम में जाकर पता चलता साला याद ही नहीं रहा अपने को। क्यों? क्योंकि रट्टा मारा था, रट्टा शॉर्ट टर्म मेमोरी में जाता है, लेकिन जो सीखा हुआ है कॉन्सेप्ट वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में जाता है। तो हमने क्लास में जिस तरह से पढ़ा है, हर चीज का लॉजिक बिठाकर इको में कौन सा कॉन्सेप्ट क्यों है, क्या कहता है, उसी तरह से आपने सिंपली उसको रीड करना है and try to give at least two readings. Two readings कैसे, एक बार जब रिवाइज करो तब, और दूसरा जब आपका सत्रह तारीख को एग्जाम है, उस एग्जाम से पहले के जो तीन से चार घंटे होंगे उसमें अपन रिवाइज करेंगे एफएम और इको को, तो एफएम के marathon के नोट्स और साथ में इको के वो वाले नोट्स आपने कर लेने। अगर किसी बच्चे की इको फिर भी कमजोर उसे लगता है यार <coughs> सर कुछ तो बता दो यार, ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है, ज्यादा इंपॉर्टेंट वाला जो मतलब कर ही जाएं। तो मैंने एक सुपर फिफ्टी के नाम से बुकलेट अपनी बनाई थी जब इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस लॉन्च किया था इंस्टीट्यूट ने, उसमें पचास क्वेश्चन है इको के थियरी क्वेश्चन। तो वो वाली बुकलेट भी आपको Telegram चैनल से हमारे मिल जाएगी। वो वाले पचास क्वेश्चन भी आपने इको के कर लेने, साथ में इको के नोट्स भी marathon में जो यूज किए हैं वो भी आपने अच्छे से करके जाने हैं। तो हमारी स्ट्रेटजी कुछ इस प्रकार से ऐसी रहनी चाहिए, थ्री सिक्सटी डिग्री स्ट्रेटजी जिसको कहते हैं, जहां हम अपना पूरा एफएम और पूरा इको अच्छे से कवर करके जाएं, कॉन्सेप्ट्स पर पूरे का पूरा फोकस हम अपना डाल दें, सो दैट उस तीन घंटे के दौरान अगर कोई भी नया क्वेश्चन में मिले तो हम परेशान ना हो, क्योंकि हमें कॉन्सेप्ट पता है। जैसे फैक्टरिंग का कॉन्सेप्ट हो गया, हमने क्लास में डिटेल में किया, अब फैक्टरिंग का कोई वहां पर नया क्वेश्चन भी बनकर आ जाए तो टेंशन क्या है, ये थोड़ी कहोगे अरे यार ये तो नया सा गया, अरे आने देना नया सा भाई, कॉन्सेप्ट ही तो है, लाइफ में हर दिन नया होता है, कॉन्सेप्ट सीख लिया ना एक बार कि हाँ लाइफ को ऐसे जिया जाता है, तो वैसा ही सेम टू सेम काम यहाँ पर करना है। अंतिम पेपर है, अंतिम पेपर है, अपना मेंटल बैलेंस इमोशनल बैलेंस बनाए रखना। बहुत बार मन करेगा कि यार ये लास्ट पेपर है बस जल्दी से किस रहा हूं, जो थोड़ा ढील देने का मन करेगा, ऐसा नहीं करना है, नहीं करना है, नहीं करना है। बिल्कुल काम रहिए, रिलैक्स रहिए। मैं ये नहीं सुनना चाहता सत्रह तारीख को शाम को पेपर के बाद कि यार मैं इस पेपर में और अच्छा कर सकता था लेकिन नहीं कर पाया। बाकी जितने पेपर में आपने किया मान लिया मंजूर है कि सर सिली मिस्टेक हो गई, छूट गया, ये हो गया। एफएम इको में ऐसी नौबत नहीं आनी चाहिए। अपने आप से वादा कर लो, अपने आप से प्रण कर लो कि भाई अंतिम पेपर है, अंतिम प्रहार हमारा इतना जोरदार होगा कि ये अकेला पेपर हमारी नींव रखेगा CA इंटरमीडिएट के ग्रुप टू को क्लियर कराने की, ठीक है ना भाई। तो इसी के साथ मेरी तरफ से ऑल द वेरी best. अच्छे से अपनी जो है पढ़ाई करते रहिए और जबरदस्त मार्क्स लेकर आइए। Bye bye.